गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम class 7 के मैथ्स का Exercise 4B के क्वेश्चन नंबर 7 करने जा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 7 में क्या पूछ रहे हैं हमें, find the absolute value of the following. यहाँ पे जो नीचे नंबर्स दिए गए हैं उनका हमें क्या निकालना है, एब्सोल्यूट वैल्यू निकालना है। तो एब्सोल्यूट वैल्यू का मतलब क्या होता है, अब यहाँ पे उन्होंने जैसे कि क्वेश्चन नंबर 1 ए पार्ट में यानी कि 7 दे रखा है। अब हमें क्या करना है, इन नंबर्स को सबसे पहले, अ, नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है। नंबर लाइन पे हमें यानी कि लिखना है। जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, ज़ीरो से, अ, यानी कि सबसे पहले हमारे नंबर लाइन पे ज़ीरो आते हैं, फिर यहाँ पे तो प्लस सेवन है हमारे पास, तो मैंने लिखा 1 2 3 4 5 6 7। अब एब्सोल्यूट वैल्यू में क्या होगा, ज़ीरो से आगे हमारे पास जितने भी यानी कि, अ, नंबर्स होंगे, जितने भी यूनिट्स होंगे, अ, उस हिसाब से हम यानी कि देखते हैं कि इसका एब्सोल्यूट वैल्यू कितना होता है। और यानी कि ये डायरेक्शन यानी कि मैटर नहीं करता है, चाहे यानी कि लेफ्ट साइड में हो या प्लस में हो या माइनस में हो, हमें यानी कि सिर्फ यूनिट्स काउंट करना है। अब यहाँ पे उन्होंने दे रखा है 7, तो मैं यहाँ से यानी कि ज़ीरो से काउंट कर दूंगा, यहाँ से इत-, आगे यानी कि 7 तक कितना यूनिट बन जाते हैं। तो हम देखते हैं 1 2 3 4 5 6 7, यानी कि यहाँ तक कितना बनते हैं हमारा 7 यूनिट बनते हैं। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं therefore the absolute value of 7 is equal to यानी कि 7 ही आते हैं, 7 यूनिट्स, यानी कि 7 यूनिट्स या 7 ही लिख लो तो चलेगा। अब हम सेकंड पे आते हैं, हमारे पास सेकंड है माइनस थ्री अपॉन सेवन। अब माइनस थ्री अपॉन सेवन का यानी कि एब्सोल्यूट वैल्यू जो है कितना होगा वो हमें फाइंड करना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका यानी कि हम, अ, नंबर ल-, या ये जो माइनस थ्री बाई सेवन है इसको हम यानी कि नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करेंगे, दिखाएंगे। तो हमारा ज़ीरो यहाँ पे बन जाते हैं, यहाँ पे हमारा one upon two, one upon seven, two upon seven, three upon seven, फिर फोर अपॉन सेवन। यहाँ पे हमारे लेफ्ट साइड में माइनस में आएगा, minus one upon seven, minus two upon seven, फिर माइनस थ्री अपॉन सेवन। हमें, अ, दिखा यानी कि क्या करना है, माइनस थ्री अपॉन सेवन को दिखाना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो माइनस थ्री अपॉन सेवन है ये हमारा ज़ीरो से यहाँ इस ज़ीरो से यानी कि यहाँ तक 3 यूनिट्स यानी कि आगे जाता है। तो हम इस माइनस थ्री अपॉन सेवन से हम यानी कि काउंट करेंगे यहाँ ज़ीरो तक कितना यूनिट्स जो है यानी कि बनते हैं, 1 2 3। अगर यहाँ से माइनस थ्री अपॉन सेवन से अगर हम ज़ीरो तक यानी कि काउंट करेंगे तो हमारे कितना बनते हैं, 1 2 3, तो 3 यूनिट्स बनते हैं। इसलिए हम यानी कि इसको लिख सकते हैं three upon seven. Therefore the absolute Value of minus three upon seven is equal to three upon seven. ये हमारा इस तरह से बनेगा ये क्वेश्चन, क्योंकि हमने क्या किया, हमने यानी कि यहाँ से अब हमारा यानी कि अगर प्लस में होता तो हम ज़ीरो से आगे काउंट करते, या यानी कि हम ज़ीरो से यहाँ पे लेफ़्ट साइड भी काउंट कर सकते हैं। जैसे हमारे पास ज़ीरो से आगे यानी कि माइनस थ्री अपॉइंट सेवन तक वन टू थ्री, तो थ्री यूनिट्स बनते हैं, तो हम उसको लिखते हैं इस तरह से, यानी कि प्लस में लिखते हैं थ्री अपॉइंट सेवन यूनिट्स। अब इसी तरह से आपके पास जो बाकी जो क्वेश्चन क्वेश्चन से क्वेश्चन नंबर सेवन का सी डी एंड ई, ये आपको यानी कि करना है, ऐसे ही करना है जैसे हमने यहाँ पे क्वेश्चंस किए किए हैं। तो अब हमें इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट करना है। क्वेश्चन नंबर एट में क्या कह रहा है, arrange the following rational numbers in ascending order. यहाँ पे दो क्वेश्चन दिए गए, पहले को असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है ए पार्ट को, और बी पार्ट को डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो असेंडिंग और डिसेंडिंग में लिखना कैसे लिखेंगे इसको हम यहाँ पे मैं आपको ए पार्ट करके दिखाऊंगा क्वेश्चन नंबर एट का, बाकी यानी कि बी जो है डिसेंडिंग ऑर्डर वो आप कर लेना। तो क्वेश्चन नंबर एट के जो पहला क्वेश्चन है ए पार्ट का वो है हमारे पास सेवन अपॉन नाइन, फिर है फाइव अपॉन सिक्स, उसके बाद हमारा है एलेवन अपॉन ट्वेल्व, फिर है माइनस वन अपॉन थ्री, फिर माइनस थ्री अपॉन फोर है। इतना है। आप यहाँ पे यानी कि दो क्वेश्चन है असेंडिंग ऑर्डर के लिए, पहला मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पे हमारे पास है उन्होंने इतना यानी कि नंबर्स दिए गए हैं। अब इन नंबर्स का हमें क्या करना है, सबसे पहले तो डिनोमिनेटर जो है सेम करनी है। डिनोमिनेटर अब यहाँ पे अलग अलग है, तो हमें डिनोमिनेटर को सेम करने के लिए इनका एलसीएम निकालना पड़ेगा। Nine six twelve three and four, इनका हमें क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है डिनोमिनेटर का, ताकि हमारा डिनोमिनेटर जो है सेम हो जाए। अब इसको थ्री से होगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री वन ज़ा थ्री, ये फोर यहाँ पे रह गया। अब हमारा किससे होगा, टू से होगा, टू वन ज़ा टू, ये थ्री रह गया यहाँ पे, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, फिर इसे टू से करेंगे हम, टू वन ज़ा टू, यहाँ पे भी वन, अब यहाँ पे हमारा थ्री आ गया, थ्री वन ज़ा थ्री। तो हमारा एलसीएम जो बनता है वो LCM is equal to three into two into two into three, two two ज़ा फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा फोर्टी एट, सॉरी ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स आएगा, अब हमारा एलसीएम आ गया थर्टी सिक्स। अब हमारे पास है seven upon nine, five upon six, ये सब नंबर्स है। अब हमें क्या करना है, इन नंबर्स को, जैसे हमारे पास सेवन अपॉन नाइन है, इस नंबर को हमें क्या करना है, इस नंबर के जो डिनोमिनेटर है उस डिनोमिनेटर को हमें यानी कि थर्टी सिक्स बनाना है। तो थर्टी सिक्स बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, नाइन को किसके साथ मल्टीप्लाई करने पर थर्टी सिक्स आते हैं, फोर के साथ मल्टीप्लाई करने पर। तो फोर के साथ न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स आ गया, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, ये हमारा सेवन अपॉइंट नाइन का आ गया। अब हम लाते हैं फाइव पॉइंट सिक्स को, five upon six, five six को किसके साथ मल्टीप्लाई करने पर थर्टी सिक्स बनते हैं, सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करने पर। तो ऊपर भी सिक्स के साथ नीचे भी सिक्स के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे। फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स। अब एलेवन अपॉन ट्वेल्व है हमारे पास, ट्वेल्व को किसके साथ मल्टीप्लाई करने पर थर्टी सिक्स आते हैं, फोर के साथ, सॉरी थ्री के साथ, three upon three, thirty three upon thirty six आ गया। अब आते हैं हमारे पास minus one upon three, three कितने टाइम से थर्टी सिक्स होता है, ट्वेल्व ज़ा, ट्वेल्व के साथ ऊपर भी और नीचे भी, minus twelve upon thirty six. अब हमारा लास्ट है minus three upon four, minus three upon four कितने टाइम से थर्टी सिक्स होता है, नाइन ज़ा, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन माइनस में, और नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स। अब असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। असेंडिंग ऑर्डर में सबसे यानी कि छोटा कौन सा है अब हमारे पास, यहाँ पे माइनस ट्वेंटी सेवन है और यहाँ पे माइनस ट्वेल्व है, तो माइनस ट्वेंटी सेवन सबसे छोटा है, तो माइनस ट्वेंटी सेवन का नंबर जो है माइनस थ्री अपॉन फोर है। फिर हमारे पास माइनस ट्वेल्व बड़ा हो जाते हैं, minus twelve upon thirty six, sorry minus twelve upon thirty six जो है माइनस वन बाई थ्री का है, तो हम लिखेंगे माइनस वन बाई थ्री। अब इसके बाद आते हैं हम यहाँ पे जाते हैं, इनमें से जो है twenty eight upon thirty six ये छोटा है तो twenty eight upon thirty six लिखेंगे। Twenty eight upon thirty six का है सेवन अपॉन नाइन। फिर हमारा थर्टी अपॉन थर्टी सिक्स ये फाइव अपॉन सिक्स का है। फिर हमारा thirty three upon thirty six last में तो ये एलेवन अपॉन ट्वेल्व का है। तो ये हो गया हमारा असेंडिंग ऑर्डर। इसी तरह से डिसेंडिंग ऑर्डर भी करना है तो आप क्वेश्चन नंबर एट के ए और बी जो है यानी कि इस होमवर्क के लिए करेंगे। आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you, have a nice.